हर गृहिणी का सवाल, क्या बनाऊँ? आज क्या बनाऊँ? तो आज हम बनाते हैं सूजी pancake. और सूजी pancake बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप सूजी, आधा कप दही और आधी कटोरी ही पानी की। पानी हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम लेंगे आधा प्याज और उसको हम बारीक-बारीक काट लेंगे। ऐसे ही आधा टमाटर और एक छोटी हरी मिर्च बारीक काट लेंगे और साथ में हरा धनिया भी। इन सबको हम सूजी में डाल लेंगे और नमक, मिर्च, सूखा धनिया और kitchen King masala, इन सबको हम सूजी में मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम डालेंगे आधा चम्मच इनो और बिल्कुल ज़रा सा पानी डालकर एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेंगे। अब एक कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल के लेकर हम राई का छौंक लगाएँगे और उसमें ये घोल डाल देंगे। याद रखिए, हमने इस घोल को मिक्स नहीं करना है, सिर्फ अच्छी तरह से सेट कर देना है। कम से कम हमने इसको आठ दस मिनट तक पकाना है और फिर हल्के हाथ से इसको पलट देना है। बिल्कुल धीमी आंच पर हमने पकाना है और जब दोनों तरफ से ये सिक जाएगा तो इसे बिल्कुल हल्के हाथ से हम बाहर निकाल लेंगे और प्लेट में डालकर ऊपर से अपनी मनपसंद सॉस से गार्निश करेंगे। मैंने यहाँ पर चिली सॉस का इस्तेमाल किया है और इसे पीसेस में कट कर कर सर्व कर सकते हैं।